सो, अब हम वन का थर्ड नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, जहां पर ये हमें दिया गया है एक्स वन, ये हमें दिया गया है एक्स टू, ये हमें दिया गया वाई वन और ये वाई टू। डिस्टेंस फार्मूला इस्तेमाल करेंगे, distance is equal to square root x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. Okay, so यहाँ पर वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे, x two minus a x one minus a whole square plus y two minus b y one minus b whole square. So यहाँ पर आग, आगे सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, देखो माइनस ए माइनस ए हो जाएगा minus two a whole square plus minus b minus b minus two b whole square. जब होल स्क्वायर करेंगे तो माइनस साइन यहाँ पर रह नहीं जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा two square four a square plus two square four b square. यहाँ से फोर को कॉमन कर लेंगे तो क्या बचेगा हमारे पास, four under bracket a square plus b square. अभी देखिए फोर का जो स्क्वायर रूट होता है वो टू होता है, तो ये हो जाएगा two under root a square plus b square. Okay, तो यहाँ पर चूंकि डिस्टेंस में हम यूनिट राइट करते हैं तो ये हमारा यूनिट हो जाएगा और इसी के साथ ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर भी होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि इस video में आपको कुछ समझ में आया होगा। video समझ में आया है तो video को लाइक करें, शेयर भी कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। इसी प्रकार के वीडियोज लेके हम मिलते रहेंगे। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।